मुंबई के गोराई चौपाटी पर बैलगाड़ी दौड़ का हुआ आयोजन। मुंबई के गोराई चौपाटी का वीडियो सोशल मीडिया पर हुआ वायरल। मुंबई की गोराई चौपाटी पर बैलगाड़ी दौड़ का आयोजन किया गया था। इससे जुड़ा हुआ वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हो रहा है, लेकिन अब तक पुलिस के हाथ कोई सुराग नहीं लगा। वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस ने इसके खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। महाराष्ट्र में बैलगाड़ी दौड़ और तमिलनाडु में जल्लीकट्टू पर प्रतिबंध लगाने को लेकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई थी। इस मामले की सुनवाई पूरी हो चुकी है और कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया है। लेकिन दूसरी तरफ मुंबई में आयोजित बैलगाड़ी और घोड़ागाड़ी दौड़ की हर ओर चर्चा हो रही है। मुंबई के बोरीवली वेस्ट की गोराई चौपाटी का एक वीडियो इस वक्त वायरल हो रहा है। मुंबई में कल सुबह गोराई चौपाटी पर अचानक बैलगाड़ी और घोड़ा गाड़ी की रेस का आयोजन किया गया था। इसकी जानकारी गोराई पुलिस को होने के बाद पुलिस ने इस प्रतियोगिता के आयोजकों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया। गोराई पुलिस फिलहाल आरोपियों की तलाश कर रही है। प्राप्त जानकारी के अनुसार बोरीवली पश्चिम के गोराई बीच पर गुरुवार सुबह छह बजे बैलगाड़ी और घोड़ागाड़ी दौड़ का कार्यक्रम आयोजित किया गया था। रेस देखने के लिए शहर के बीचों बीच भी लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी, लेकिन पुलिस के हाथ लोगों के खिलाफ कोई सुराग नहीं लगा। रेस देखने पहुंचे कुछ लोगों ने इस वीडियो को सोशल मीडिया पर वायरल किया। इस रेस का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। गोराई पुलिस ने आयोजकों के खिलाफ पशु क्रूरता निवारण अधिनियम 1960 की धारा 11 के तहत मामला दर्ज कर लिया है। पुलिस अब आरोपियों की तलाश कर रही है। इस बीच आपको बता दें कि मुंबई में बोरीवली वेस्ट बैलगाड़ी दौड़ का आनंद लेने के लिए बड़ी संख्या में लोग वहां मौजूद थे, लेकिन गोरई बीच पर इस दौड़ पर पुलिस की नजर कैसी नहीं पड़ी। हालांकि अब इस पर हैरानी जताई जा रही है। फिलहाल पुलिस ने इस मामले में केस दर्ज कर लिया है और आरोपियों की तलाश जारी है। Bureau report, metro Mumbai.